ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। जैसे कि फिल्मों में यह डायलॉग काफ़ी अच्छा लगता है कि हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, पर सियासत में यह जुमला बेकार साबित होता है। यहाँ तो जो जीता वही सिकंदर। और अब भाजपा कैसे महाराष्ट्र में जीत कर भी बाजी हार गई, शायद कोई ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था। महाराष्ट्र में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरने वाली भाजपा ही सरकार बनाने से बाहर हो जाएगी, लेकिन कहते हैं भाजपा को तकब्बुरी और घमंड की कीमत चुकानी पड़ रही। सियासी माहिरीन का कहना है कि अपने इत्तेहादी पार्टियों के साथ जिस तरह का बर्ताव भाजपा की जानिब से या उनके कायदीन की तरफ से किया जाता है, उन्हें सबक सिखाना ज़रूरी था, जो अब SHIVSENA ने उन्हें सिखाया है। महाराष्ट्र में घमंड में चूर भाजपा ने कई ऐसे गैर ज़रूरी मसाइल पर एनसीपी का SHARAD PAWAR पर तंज कसते रहे। SHIVSENA मुखिया उद्धव ठाकरे अपनी पार्टी को BJP के सामने छोटा सा भी नहीं करना चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि BJP उनकी पार्टी को पूरी तरह से निगल जाए। वहीं दूसरी तरफ महाराष्ट्र में चल रहे सियासी सरगर्मियों में के सिपह सालार के तौर पर SHARAD PAWAR उभरे। वो अपने किले को और मजबूत बनाते हुए मुखालिफ पार्टियों पर लगातार निशाना साधते रहे। महाराष्ट्र के साबिक वजीर आला देवेंद्र फडणवीस का झुकाव उद्धव ठाकरे और पवार दोनों की ही तरफ था, लेकिन पार्टी के घमंड और तकब्बुरी के चलते वो किसी को भी साथ पाने में कामयाब नहीं हुए। चुनावी प्रचार के दौरान फडणवीस ने खुद बहुत बुजुर्ग कायद, सियासत में सभी जानते हैं कि काफ़ी बुजुर्ग कायद रहे SHARAD PAWAR, और SHARAD PAWAR का कई बार उन्होंने मजाक उड़ाया, यहाँ तक कि उन्होंने तो एनसीपी सदर का सियासी खात्मा तक बता दिया। वही उन्होंने उद्धव ठाकरे को हल्के में लेने की भूल की। लेकिन महाराष्ट्र में सिर्फ फडणवीस ने ही गलती नहीं की, बल्कि BJP के कई अहम लीडरों ने ये गलतियां की और इसी वजह से SHIVSENA उनसे दूर होती चली गई। इसमें रियासत और मरकज के कई कई शामिल हैं और सभी जानते हैं कि वजीर आजम MODI कहते बहुत कुछ हैं पर करते कुछ नहीं। इनके कहने और करने में हमेशा फर्क होता है। प्रधानमंत्री ने उद्धव ठाकरे को अपना छोटा भाई कहा था। BJP हमेशा SHIVSENA को खुद से नीचे ही समझती रही और हिकारत से देखती रही और जमीनी धरातल पर खाली हुई जगहों को खुद भरने की कोशिश करती रही। यही वजह रही कि साल 2014 के इंतखाबात में भी SHIVSENA और BJP ने अलग अलग चुनाव लड़ा। हालांकि जब BJP ने देखा कि SHIVSENA ने चुनाव में अच्छा मुजाहरा किया तो उन्होंने दोबारा उनके साथ इत्तेहाद कर लिया। भाजपा अपने साथ SHIVSENA को कोई बड़ा ओहदा देकर अपने इख्तियार में रखना चाहती थी, पर उद्धव ठाकरे वह ओहदा चाहते थे जहां अवाम के हर तबके से उनका राब्ता कायम रहे।
दरअसल SHIVSENA का महाराष्ट्र में बड़ा दबदबा है और बाला साहेब ठाकरे ने शिवसैनिकों को इसी तरह से बनाया है कि वह कर्नाटक के विधायकों की तरह इधर उधर नहीं जा सकते और न उन्हें खरीदा जा सकता है। भाजपा को उनको खरीदना आसान नहीं है, तभी तो उन्होंने हुकूमत बनाने से इनकार कर दिया। यहाँ तोड़ फोड़ करना आसान नहीं है। दूसरी वजह यह भी है कि भाजपा को इख्तदार का नशा सर चढ़कर बोलने लगा था और SHIVSENA को हल्के में लेना इनको महंगा पड़ गया। SHIVSENA कभी फिरका परस्त पार्टी के नाम से मशहूर थी, जो खुद बाल ठाकरे ने अपनी छवि हिंदू हृदय सम्राट की बनाई थी। अब कुछ हद तक शिद्दत नहीं रही और असल मसलों पर तवज्जो देने में लगी। खासकर महाराष्ट्र में आई बाढ़ और किसानों के मसाइल पर सेना हो या SHARAD PAWAR ने ज्यादा संजीदगी से तवज्जो दी। जाहिर है SHIVSENA और SHARAD PAWAR की भी नज़दीकियां बढ़ने लगी। SHARAD PAWAR ने भी इकरार जाहिर किया और SHIVSENA ने भी कोई जल्दबाजी में यूं ही फैसला नहीं लिया। कई बार इन्होंने हो सकता है कि सलाह मशवरे किए होंगे, तभी तो भाजपा को उन्होंने 30 साल की दोस्ती से दस्तबरदार कर दिया और पुरानी दोस्ती को तोड़ दिया। SHARAD PAWAR ने खामोशी के साथ अपने पार्टी को मजबूत बनाने में अपनी सलाहियत को झोंका, जिसका नतीजा भी बेहतर साबित हुआ। अब एनसीपी और CONGRESS को दोनों को ये लगता है कि वो महाराष्ट्र में सरकार बना सकते हैं, इसके लिए उन्हें राज्य में SHIVSENA की साथ की जरूरत है। यही वजह रही कि CONGRESS और एनसीपी ने SHIVSENA को सहारा देने के लिए यह शर्त रखी, पहले वो केंद्र की एनडीए सरकार से अपना सपोर्ट वापस ले ले। एक तरफ तो BJP अपनी सत्ता और पैसों के दम पर दिगर रुकन असेंबलियों को अपनी तरफ नहीं कर सकती, वहीं अब दो मराठी यानी कि उद्धव और SHARAD PAWAR के मिलने से महाराष्ट्र में BJP को तगड़ा झटका लगा है, जिसका असर आने वाले इंतखाबात में भी जरूर होगा। भाजपा के लिए जहां बड़ा नुकसान नजर आ रहा है, वहीं CONGRESS और एनसीपी के लिए फायदे का सौदा दिखाई दे रहा है। इतना जरूर कह सकते हैं कि सियासी धुरंधर SHARAD PAWAR का ही यह कमाल होगा अगर सेना CONGRESS एनसीपी की हुकूमत बनती है। जहां भाजपा राम मंदिर फैसले का सियासी फायदा उठाने की कोशिश कर रही है, वहीं बदलते सियासी पैंतरे भाजपा को बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।